स्वागत है एक बार फिर से आपका और ये इस खास पेशकश रिलायंस के एजीएम अब से कुछ ही देर में शुरू होने वाली है, उसी पे हम लोग बातचीत भी करें। अभी आपको एक हमने दिखाया पिछले वित्त वर्ष में क्या क्या हुआ और अब हमारे साथ चोला सिक्योरिटीज के धर्मेश कांत और ट्रिकम स्टॉक ब्रोकिंग के पार्थिव शाह भी जुड़ गए हैं। आप दोनों का भी बहुत बहुत स्वागत है। धर्मेश, बहुत उम्मीदें बाजार को, बहुत सारे इश्यूज पे हैं जिसपे लोग सुनना चाहते हैं, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं?
या गुड आफ्टरनून। देखिए, सबसे पहला एक्सपेक्टेशन तो ये है कि जो वैल्यू अनलॉकिंग की बात करें, डीमर्जर ऑफ बिजनेसेस की, उसका टाइमलाइन के बारे में कुछ बताते हैं या अभी भी कंसेप्चुअल स्टेज पे ही है? फॉर एग्जांपल Jio का कब डीमर्जर होने वाला है जो टेलीकम्युनिकेशन क्षेत्र से है, फिर Retail का क्या क्या टाइमलाइंस देते हैं या नहीं देते। एक तो टाइमलाइंस रिलेटेड रहेगा। दूसरा जो सबसे सिग्निफिकेंट मुझे लगता है कि जो क्लीन एनर्जी, New Energy की इन्होंने बात की थी, जिसका 75,000 करोड़ का कैपेक्स इन्होंने आउटले किया था, उसके बारे में क्या प्रोग्रेस है और फर्दर इसमें एडिशन होगा या नहीं होगा, किस कहाँ लेके जा रही है, चाहे वो सोलर पैनल का सिस्टम सेटअप करने का रहा या विंड एनर्जी हो, फिर क्लीन हाइड्रोजन हो, ग्रीन हाइड्रोजन है, फिर लिथियम आयन बैटरी की बात कर रहे हैं, गीगा बैटरी सेल्स केमिकल्स की बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या क्लैरिटी है, कब तक ये कमर्शलाइज्ड इसके प्रोडक्शन चालू होंगे और वहाँ पर रेवेन्यू जनरेशन कब तक होगा। कैश फ्लो के बारे में तो मुझे लगता है कि ये आम सहमति है मार्केट में एनालिस्ट के बीच में कि ये इंटरनल अक्रूवल के थ्रू ही मीट करेंगे, वहाँ प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। तो majorly demerger of businesses, value unlocking, एक Jio प्लेटफॉर्म का, दूसरा Retail का, और तीसरा अहम रहेगा कि क्लीन एनर्जी को लेकर के जो ये कैपेक्स कर रहे हैं उसका कमर्शियलाइजेशन कब से शुरू होना चाहिए, होने वाला होगा।
ओके पार्थिव, आपकी क्या नज़रें, कहाँ नजरें रहेंगी आपकी?
आप सबको गुड आफ्टरनून। अगर लास्ट एजीएम में चेयरमैन साहब की अगर आप स्पीच पे ध्यान दें तो उन्होंने बहुत कैटेगरीली उनके जो नेक्स्ट जनरेशन है, उनके जो तीन किड्स है, उनको अच्छी तरह से हाईलाइट और डिफाइन किया था। That was a point in time जब एक मार्केट्स को भी क्लू मिल गया था कि आगे जाते demerger is going to happen. Yes, we are little like impatient in terms of ये कब होगा, लेकिन ये जरूरी क्यों, ये समझने का I think very important is the concept. अगर आप भारती एयरटेल की बात करें तो it is quoted at around 9.5 lakh crore market cap. Jio अकेला अगर स्पिन ऑफ होता है तो मुझे लगता है जिस तरह के सब्सक्राइबर्स है, जिस तरह की न्यू एज एसेट्स है इन टर्म्स ऑफ उनकी जो स्केलेबल टेलीकॉम एसेट्स है, 5G में भी उनका स्प्रेड अच्छा है, स्पेक्ट्रम क्वालिटी भी काफी बेटर है, तो they deserve SOTP basis पे anywhere between 11 lakh crore to 12 lakh crore of post listing valuation. तो ये एक बड़ा अनलॉक हो सकता है। Retail में उन्होंने एनुअल रिपोर्ट में बताया कि $100 बिलियन का वैल्यूएशन तो तभी मिल गया था जब मार्की इन्वेस्टर्स चढ़े थे। उसके बाद अगर देखें तो स्टोर एक्सपेंशन में ऑलमोस्ट 18,836 स्टोर्स है, 79.1 मिलियन स्क्वायर फीट की एरिया है Retail का सेलिंग का, और 30 करोड़ जितने रजिस्टर्ड कस्टमर्स है, तो वैल्यू हैज इंप्रूव्ड। तो ये भी अब बिजनेस हमें लग रहा है कि post listing can command easily value of around 110 to 120 billion dollars. अन्य बिजनेस की बात करें तो O2C is always valued reasonably well, अच्छा कैश फ्लो जनरेटिंग बिजनेस है।
Markets are excited because दिसंबर तक एक्सपेक्टेशन था कि कुछ I think revenues will start from the new energy business. तो वहां पे I think शायद एनुअल रिपोर्ट के बेसिस पे अगर हम देखें तो फ्री कैश फ्लो जनरेट हुआ है FY24 पे, because operational cash flow बहुत स्ट्रॉन्ग रहा है और
आ गया उससे।
बोनस 1:1,
कैपेक्स इंटेंसिटी कम हुई है, तो यहाँ पे समझना जरूर है।
हाँ, ओके ओके। मीनवाइल रिलायंस की AGM से पहले एक अनाउंसमेंट आई है कि एक पर एक बोनस शेयर की बोर्ड मीटिंग होगी। इसको जरा चेंज करिए, एक पर एक बोनस मीटिंग, जो अगली बोर्ड मीटिंग होगी सितंबर 5 को, उसमें एक पर एक बोनस शेयर कंसिडर किया जाएगा। तो ये इस समय की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। तो AGM से पहले ही एक न्यूज़ तो आ गई नीरज जी कि हाँ बिल्कुल,
तो ये बहुत बड़ी खबर है इन्वेस्टर के लिए, इससे बढ़िया खबर नहीं हो सकती, क्योंकि हमेशा वो लोग 3-4 साल बाद एक्सपेक्ट करते हैं कि एक बोनस आ जाए और वो बोनस 5 तारीख को बोर्ड बैठक है तो ऑलमोस्ट डन ही मान के चलना चाहिए।
हाँ हाँ,
तो ये तो बहुत ही शानदार खबर रिलायंस के सभी निवेशकों के लिए है, क्योंकि उनको इसका इंतज़ार भी रहता है, पूछते भी रहते हैं वो। तो अभी देखिए आ गया बोनस और स्टॉक में एक रिएक्शन भी तुरंत तुरंत आ गया, 1.5% स्टॉक ऊपर है। धर्मेश, बोनस तो मिल गया भाई, मतलब ऑलमोस्ट डन ही है, बैठक है बोर्ड की 5 तारीख को।
बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ है और इससे दो फायदा होगा। एक तो जो 3000 के प्राइस पे जो ट्रेड कर रहा है वो वापस से 1:1 है तो 1500 के रेंज में आ जाएगा। तो छोटे निवेशकों के लिए जो कि प्राइस को देख के ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं वहाँ लिक्विडिटी आ जाएगी। And bonus is always a welcome, मतलब ये हमेशा ही अच्छा रहता है और काफ़ी अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ तो उन्होंने दे दिया शुरू होने से पहले ही।
तो 5 तारीख को बोर्ड बैठक में 1:1 के बोनस पर विचार होगा और ये एक बहुत बड़ी खबर है। AGM शुरू होने से कुछ मिनट पहले ये खबर आपको मिलती हुई दिख रही है। पार्थिव, इन्वेस्टर्स के लिए अच्छी खबर है, आधी आधी तो उनकी हमको लगता है एक्सपेक्टेशंस पूरी हो गई होंगी। अब आगे लिस्टिंग वाली जो बातें हैं, बहुत सारी डिटेल जो सुनना चाहते हैं, उसमें थोड़ा संतोष हो गया होगा उनको।
I think लगता है कि डीमर्जर के पहले एक अच्छी गिफ्ट दे दी इन्वेस्टर्स को, और this is not only slightly sentimental changing for Reliance share itself, लेकिन पूरे मार्केट्स के लिए इंपॉर्टेंट है because we know Reliance is a heavy weight and Reliance का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है पास्ट में कि जब जब उन्होंने उनके टारगेट्स अचीव किए they have rewarded the share holders, तो अच्छा है। और जैसे धर्मेश जी ने बताया कि always psychologically looks better to buy a share at 1500 vis-a-vis 3000। Valuations या मार्केट कैप में कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन I think this is very good news.
Reliance के शेयर में।